कैसे हैं आप? स्वागत है आप सभी का Way2BHU चैनल में। आज हम लोग देखेंगे फ्लैंडर इंटरैक्शन एनालिसिस मॉडल, फ्लैंडर अन्तःक्रिया विश्लेषण मॉडल। इसी से आपके एग्ज़ाम में कई सारे प्रश्न हमेशा आते हैं। यूजीसी नेट और एमएड एंट्रेंस, कोई भी एग्ज़ाम हो, टीजीटी पीजीटी, हर जगह से इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसके कॉन्सेप्ट को पढ़ने के बाद हम लोग लास्ट में कुछ क्वेश्चन आंसर भी लगाएंगे, तो साथ बने रहिए। बढ़ते हैं आगे। फ्लैंडर इंटरैक्शन मॉडल, फ्लैंडर जी ने, जिनका पूरा नाम नेड ए फ्लैंडर था, उन्होंने सन 1959 में ये मॉडल दिया। यह मुख्यतः शाब्दिक व्यवहार पर आधारित एक विशिष्ट प्रणाली थी। इसके अंतर्गत कक्षा के अं-, अंतर्गत होने वाली विभिन्न घटनाओं का निरीक्षण क्रमबद्ध रूप से वैज्ञानिक रूप से किया जाता है। तो सबसे पहले ये प्रश्न उठता है कि ये इंटरैक्शन एनालिसिस मॉडल होता क्या है। जो ये इंटरैक्शन एनालिसिस मॉडल है, इस इंटरैक्शन एनालिसिस का पहले हम लोग अर्थ देखते हैं कि इंटरैक्शन एनालिसिस का अर्थ क्या होता है। इसके अंतर्गत किसी भी, यह एक ऐसी प्रणाली होती है जिसमें कि किसी कक्षा कक्ष में घटने वाली घटनाओं का व्यवस्थित एवं व्यवस्थ-, वस्तुनिष्ठ निरीक्षण अर्थात सिस्टमैटिक एवं ऑब्जेक्टिव निरीक्षण करके वैज्ञानिक विश्लेषण किया जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में देखें तो कोई हमारी कक्षा है तो उसमें टीचर्स या फिर जो स्टूडेंट हैं उन लोग के बीच में कैसी घटनाएं हो रही, किस प्रकार से अंतःक्रिया हो रही है, इसका व्यवस्थित एवं सुव्यवस्थित एवं वैज्ञानिक रूप से जब विश्लेषण किया जाएगा तो वो इंटरैक्शन एनालिसिस होगा। इंटरैक्शन का अर्थ ये होता है कि शिक्षक और छात्र के बीच में होने वाली अंतःक्रिया, और उसका जो विश्लेषण हम लोग वैज्ञानिक ढंग से करेंगे तो वो इंटरैक्शन एनालिसिस हो जाएगा। अब इसका इन्होंने फ्लैंडर जी ने अपना एक इंटरैक्शन मॉडल दिया है, तो इसलिए इसका पूरा नाम हो गया फ्लैंडर इंटरैक्शन मॉडल। तो बात करते हैं कि इन्होंने इसकी विशेषता क्या है। फ्लैंडर इंटरैक्शन मॉडल की सबसे बड़ी विशेषता है कि वे वर्बल बिहेवियर पर का एनालिसिस करता है, अर्थात कक्षा में होने वाले जो भाषाई व्यवहार है उसी का एनालिसिस करता है, अप्रत अभाषाई व्यवहार का ये एनालिसिस नहीं करता है। तो बढ़ते हैं आगे और Flanders जी के अनुसार किसी कक्षा में मुख्यतः तीन काम होता है। सबसे पहले यदि क्लास, मान लीजिए हमारा ये कोई क्लास है, ये कोई क्लास है, यहाँ छोटे बच्चे बैठे हुए हैं, ये बच्चे बैठे हुए हैं, ये हमारे स्टूडेंट है और ये टीचर जो आता है वो बाहर से, वो ये टीचर हो गया। तो सबसे पहले क्या होता है कि क्लास में जाने के बाद टीचर्स कुछ बोलता है और कुछ बच्चे बोलते हैं। तो इस तरीके से, और कभी-कभी हो सकता है कि दोनों साथ में ही बोले, तो इसलिए हमारा ये जो भाषाई व्यवहार है उसको Flanders जी ने तीन भागों में बांटा है। क्या-क्या? पहला टीचर टॉक, दूसरा प्यूपिल टॉक या शिक्षार्थी कथन, तीसरा साइलेंस या कंफ्यूजन। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि, कि कक्षा जब हमारे स्टार्ट होती है तो पहले शिक्षक कुछ बोलता है या टॉपिक का नाम या कुछ बताता है, फिर उसके संदर्भ में कुछ छात्र भी बोलते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि दोनों या तो एकदम शांत हो जाते हैं या सभी एक साथ बोलने लगते हैं, पूरी कक्षा ही एक साथ बोलती है, शिक्षक भी एक साथ बोल रहा है, छात्र भी एक साथ बोल रहा है। उसको Flanders जी ने तीसरी कैटेगरी में रखा है। तो जो टीचर्स का कथन होगा, मतलब टीचर जिसमें प्रश्न बोलेगा, एग्जाम्पल पूछेगा या फिर किसी को शाबाशी देगा, इन सब कार्यों को जो करता है, इसको सात, इस, इस प्रकार के सात काम होंगे जिससे वो टीचर करता है। और शिक्षक शिक्षार्थी जो होता है उसमें वो दो काम करते हैं, प्रश्न पूछते हैं और फिर उत्तर देते हैं। और ये तीसरा जो होता है वो साइलेंस एंड कन्फ्यूज़न में कभी-कभी पूरी कक्षा एकदम शांत हो जाती है और कभी-कभी पूरी कक्षा में बहुत हलचल या सब लोग बोलने लगते हैं, तो ये तीसरी कैटेगरी में आती है। तो इसमें से पहला टीचर टॉक में सात कथन है, प्यूपिल टॉक में दो है और साइलेंस एंड कन्फ्यूज़न में तीन है। अब क्रम से हम लोग शिक्षक कथन को और शिक्षार्थी कथन और मौन या विभ्रांति को देखते हैं। तो सबसे पहले हमारा आता है शिक्षक कथन। शिक्षक कथन को दो भागों में बांटा जाता है, अप्रत्यक्ष व्यवहार या प्रत्यक्ष व्यवहार। अप्रत्यक्ष व्यवहार के अंतर्गत वो होता है जिसमें शिक्षक सीधे सीधे न करके, सीधे सीधे न व्यवहार नहीं करता, बल्कि वो अप्रत्यक्ष रूप से करता। और प्रत्यक्ष व्यवहार में वो डायरेक्ट उसमें प्रत्यक्ष रूप से शिक्षक जो है कक्षा में अपना प्रभुत्व जमाता है। तो सबसे पहला आता है अप्रत्यक्ष व्यवहार। अप्रत्यक्ष व्यवहार में चार टाइप की कथन होते हैं, चार टाइप की एक्टिविटीज जो होती हैं वो अप्रत्यक्ष के रूप में, व्यवहार के रूप में आएगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं अप्रत्यक्ष व्यवहार। अप्रत्यक्ष व्यवहार में सबसे पहला है कि विचार स्वीकृति, एक्सेप्टेड अ स्टूडेंट फीलिंग। जो हमारे शिक्षक होते हैं वो बच्चों द्वारा, सबसे पहले इसको याद करने का ये तरीका है कि जो बच्चे एग्जाम्पल्स देते हैं या कोई भी उन्होंने आंसर दिया तो उसको विचारों को स्वीकृति देना ही पहला होता है। जैसे कोई बोला कि लड़का यदि आंसर देता है कि आंसर देता है कि मनोलैंगिक सिद्धांत फ्रायड ने दिया है, तो यहाँ पे शिक्षक उसकी बातों को स्वीकृति देगा, तो बोलेगा हाँ आपने सही कहा, ये इसका पहला हो जाएगा। और दूसरा अप्रत्यक्ष व्यवहार में होता है प्रशंसा या प्रोत्साहन, प्रेस या इंक्रीजमेंट। तो सबसे पहले क्या होता है इसमें कि यदि कोई बच्चा आंसर दिया, मान लीजिए हमने क्लास में कोई प्रश्न पूछा है, बच्चे ने आंसर दिया, तो उसकी हम प्रोत्साहन करते हैं, वाह तुमने सही बताया, शाबाश, बहुत अच्छे, ये सब चीज़ें जब बोलेगा तो उसकी प्रशंसा या प्रोत्साहन करना, ये आपका दूसरा व्यवहार के अंतर्गत आएगा। तीसरा है accepting and using ideas of pupil, स्वीकृति या छात्रों के व्यवहारों का उपयोग। इसमें क्या करता है शिक्षक स्वीकृति तो देता है, यहाँ पे दो बार स्वीकृति है, पहला भी स्वीकृति दिया और तीसरा वाले में, लेकिन ये इससे अलग है, तीसरा वाला इससे अलग है, उससे आगे बढ़ के। जैसे कि यहाँ पे ये स्वीकृति दिया सही, आपने सही बताया, ठीक है, और इसमें क्या बोलता है स्वीकृति देता है, साथ ही साथ उसके छात्रों को विचारों का उपयोग भी कर लेता है। जैसे कि उसने वो बत, बच्चा बताता है कि फ्रायड की थ्योरी जो है वो मनोलैंगिक सिद्धांत है, तो शिक्षक बोलता है हाँ आपने सही बताया, अब हम लोग पढ़ेंगे फ्रायड की मनोलैंगिक सिद्धांत। उसने यहाँ पे अपने वो छात्रों को जो विचार था उसको अपने वाक्यांशों में प्रयोग कर लिया, तो ये तीसरा हो जाएगा। उसकी बातों को एक्सेप्ट भी करना और उसके आइडियाज़ को अपना वाक्यांशों में यूज भी कर लेना, तो ये तीसरा व्यवहार आएगा। चौथा व्यवहार है प्रश्न पूछना। चौथा, जब शिक्षक कक्षा में प्रश्न पूछता है तो वो अप्रत्यक्ष व्यवहार के अंतर्गत आता है। ये आपका यूजीसी नेट में भी प्रश्न आया हुआ है और पीजीटी में भी आया हुआ है कि आस्किंग क्वेश्चन या प्रश्न पूछना किस प्रकार के व्यवहार में आता है, तो ये अप्रत्यक्ष व्यवहार के अंतर्गत आता है और वो भी शिक्षकों के अप्रत्यक्ष व्यवहार के अंतर्गत आता है। अब दूसरा जो था शिक्षक का, शिक्षक टॉक में दूसरा था डायरेक्ट या प्रत्यक्ष व्यवहार। अप्रत्यक्ष व्यवहार के हमने चार टाइप देखे। सबसे पहला था कि विचार स्वीकृति, दूसरा प्रोत्साहन देना, तीसरा था कि स्वीकृत या छात्रों के व्यवहार विचारों का उपयोग करना, चौथा था प्रश्न पूछना। तो अब आते हैं डायरेक्ट व्यवहार या प्रत्यक्ष व्यवहार, जिसके तीन प्रकार, तीन व्यवहार आते हैं जिसके अंतर्गत। तो अब पढ़ते हैं आगे, ये यहाँ पे है डायरेक्ट व्यवहार या प्रत्यक्ष व्यवहार। इसमें पहला है लेक्चरिंग या भाषण देना। इसमें शिक्षक जो पहले प्रत्यक्ष व्यवहार वह होता है जिसमें शिक्षक प्रत्यक्ष रूप से कक्षा पे कंट्रोल या नियंत्रण रखता है या प्रभुत्व जमाता है। तो इसमें पहला तो वो सीधे सीधे देता है, लेक्चर देता है, एकदम शिक्षक अथॉरिटी रूप से क्लास में लेक्चर देता है। तो ये प्रत्यक्ष व्यवहार का पहला व्यवहार हो गया। अब दूसरा है निर्देशन करना या गाइडेंस, गिविंग डायरेक्शन, छात्रों को कोई निर्देश देना कि इस प्रकार से करो, ये कार्य करो या आप लोग का हल करो, इस प्रकार से ये निर्देश देना आपका दूसरा प्रत्यक्ष व्यवहार हो जाएगा। तीसरा प्रत्यक्ष व्यवहार है कि आलोचना या अधिकार प्रदर्शन करना। इसमें किसी बच्चे का सही या गलत निर्णय या फिर अप, अपना अधिकार जमाना, ये सब तीसरी डायरेक्ट प्रत्यक्ष व्यवहार के अंतर्गत आता है। तो इस प्रकार से कितने हो गए, चार तीन, और ये चार अप्रत्यक्ष व्यवहार और तीन प्रत्यक्ष व्यवहार, कुल मिला के कितने हो गए, सात। तो शिक्षक वे के शिक्षक वार्ता या शिक्षक टाक के अंतर्गत कितने व्यवहार आते थे, कुल सात, जिसमें से आप पहला था अप्रत्यक्ष व्यवहार और दूसरा था प्रत्यक्ष व्यवहार। अप्रत्यक्ष में कितने टाइप्स थे, यहाँ पे आपने चार देखे और ये प्रत्यक्ष या डायरेक्ट बिहेवियर में तीन देखे, कुल मिला के कितने हो गए थे शिक्षक के, सात व्यवहार। तो ध्यान से देखते रहिए और एकदम सिंपल तरीके से आप लोगों को याद भी हो जाएगा। और कैटेगराइजेशन जब हम लोग करते हैं तो प्रश्न यदि आपके सामने आएंगे तो एक प्रश्न भी इधर उधर नहीं होगा। तो साथ में लगे रहिए और पूरे वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। तो बढ़ते हैं आगे। दूसरा, दूसरा जो यहाँ पे था प्यूपिल टाक या शिक्षक कथन, अरे सॉरी शिक्षार्थी कथन। शिक्षार्थी कथन में कितने कथन व्यवहार होंगे, दो। तो बढ़ते हैं आगे। तो सबसे पहले क्या था, प्यूपिल टाक में था कि शिक्षक अन, प्यूपिल टाक रिस्पांस, अर्थात कि शिक्षा इसमें शिक्षार्थी जो है वो क्या करेगा, शिक्षक जब प्रश्न पूछ लेगा तो उसके बाद वो रिस्पॉन्स करेगा। अब क्वेश्चन मतलब टीचर्स यदि क्वेश्चन पूछता है तो स्टूडेंट उसका आंसर देगा, स्टूडेंट उसका आंसर देगा। तो ये पहला क्या हो जाएगा, स्टूडेंट जब आंसर देता है, छात्र कथन अनुक्रिया करता है, तो पहला कथन हो जाएगा। इसमें टीचर्स जो है क्वेश्चन जो प्रस्तुत करता है ये स्टिमुलस के समान है। क्या है ये, स्टिमुलस के समान है, और जो स्टूडेंट आंसर देता है वो रिस्पॉन्स के समान है। एक जगह ये प्रश्न भी पूछा था कि शिक्षक जो प्रश्न पूछता है वो क्या है, वो यदि कक्षा में शिक्षक प्रश्न पूछता है तो वो क्या है, प्रश्न क्या है, तो प्रश्न हमारा स्टिमुलस है, यानी मतलब बच्चों को प्रेरित करने के लिए स्टिमुलस है। और जब छात्र आंसर देता है, अनुक्रिया करता है, यानी रिस्पॉन्स करता है यहाँ पे। तो इस तरीके से पहला जो ऑप्शन हो जाएगा, पहला है कि पहला व्यवहार कि छात्र कथन अनुक्रिया।
बच्चा जो है वो शिक्षक के कथन स्टिमुलस पे रिस्पॉन्स करता है। ये पहला व्यवहार हो गया। दूसरा होगा, होता है कि बच्चा जो है खुद इनिशिएटिव लेता है, यानी छात्र स्वयं से ही कुछ बोलता है। जैसे कि हमको कुछ नया टॉपिक या कुछ पूछना है, किसी बच्चों को कुछ ने कुछ नया पूछा या खुद बोला कि सर ये हमें ये बताइए, तो वहाँ पे वो खुद इनिशिएशन लेना ले रहा है। तो यहाँ पे छात्र कथन स्वोपक्रम हो जाएगा। और तीसरा क्या था, यहाँ पे हम लोगों ने तीन व्यवहार बांटे थे, तो फ्लैंडर जी ने तीन बांटा है, शिक्षक कथन, छात्र कथन, और ये दोनों हो गए। अब तीसरा था साइलेंस या कंफ्यूजन। इसमें क्या होता है, साइलेंस कंफ्यूजन में क्या था कि या तो बच्चे एकदम शांत हो जाएंगे या शिक्षक भी नहीं कुछ बोलेगा या फिर बच्चे भी कुछ नहीं बोलेंगे, एकदम क्लास में शांति है तब भी तीसरी कैटेगरी में होगी, या दोनों मिलके स्टूडेंट और टीचर दोनों मिलके बोलने लगे तब भी ये तीसरी कैटेगरी में इन्होंने रखा है। तो अब ये हो गई हमारी कितने कुल हो गए, यहाँ पे देखा था हमने कि शिक्षक वो शिक्षक वार्ता कितने थे, शिक्षक वार्ता जो है वो सात थी, शिक्षक कथन जो है सात थे, और प्यूपिल कथन यानी स्टूडेंट के कथन दो और एक साइलेंस या कंफ्यूजन। तो कुल मिला के कितना हो गया, दस कैटेगरी। कुल कितनी श्रेणियां हो गई व्यवहार की, शाब्दिक व्यवहार की, दस कैटेगरी। तो प्रश्न पूछता है कि आपका कि फ्लैंडर इंटरेक्शन एनालिसिस मॉडल में कुल कितने व्यवहार की व्याख्या की गई है, तो कुल मिला के दस व्यवहार की व्याख्या की गई। कुल कितने व्यवहार की व्याख्या की गई है, दस। आप कहेंगे कैसे, तो यहाँ पे शिक्षक कथन सात दो नौ, शिक्षक शिक्षार्थी कथन स्टूडेंट कथन दो सात दो नौ, और फिर उसके बाद एक कंफ्यूजन या फिर विभ्रांति। तो कुल मिला के कुल, कुल कितने हो गए, दस। तो कुल कितने व्यवहार का विश्लेषण किया जाता है, दस शाब्दिक व्यवहार का। तो अब आगे बढ़ते हैं। आगे हैं कि सबसे बड़ी बात आधारभूत इसकी फ्लैंडर इंटरेक्शन एनालिसिस की कुछ आधारभूत धारणाएं भी हैं। तो सब चलिए देखते हैं कि इसका आधारभूत धारणाएं क्या-क्या हैं। तो सबसे पहला इसका आधारभूत धारणा ये है कि शिक्षक से छात्र प्रभावित होते हैं। इसमें इसका अर्थ होगा ये कि जब हमारा टीचर्स कोई होता है क्लास में, मान लीजिए हमारी ये क्लास है और स्टूडेंट ढेर सारे हैं, तो उसमें जो शिक्षक का व्यवहार होगा उससे हमारे सारे बच्चे क्या होंगे, प्रभावित होंगे। क्या होंगे, प्रभावित होंगे। और दूसरा है कि शिक्षक छात्र संबंध महत्वपूर्ण होता है। जैसे फ्लैंडर इंटरेक्शन में क्या होता है, कक्षा के विश्लेषण किया जाता है कि कक्षा में शिक्षक कैसा व्यवहार कर रहा है, तो उसी का विश्लेषण किया जाता है। तो यहाँ पे हमारे स्टूडेंट और जो है टीचर्स उसके बीच में क्या संबंध है, उस ये बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। जैसे कि हमारा यदि अथॉरिटी मतलब कि जब हमारा शिक्षक डोमिनेटिव होता है, वो बच्चों को क्या करता है, एकदम टीचर एकदम सबको हड़का के रखता है, बच्चा कुछ नहीं क्वेश्चन आंसर करता है, तो कुछ नहीं क्वेश्चन आंसर करेगा तो यहाँ पे अथॉरिटी हो जाएगा, तो यहाँ पे कोई भी लर्निंग नहीं होगी, मतलब यहाँ पे थोपा जा रहा है, बच्चा कोई इनिशिएटिव नहीं लेता है। और वर्तमान समय में क्या माना जाता है कि जितना अच्छा बच्चा प्रश्न पूछता है कक्षा में, जितने इनिशिएटिव लेते हैं, तो वो आपकी कक्षा बहुत अच्छी चल रही है। तो इसलिए यहाँ पे शिक्षक छात्र कैसा संबंध है वो वो महत्वपूर्ण स्थान रखता है। तीसरा है जनतंत्रात्मक व्यवहार अधिक पसंद किया जाता है इसमें। जैसे कि यहाँ पे टीचर्स जो है वो बच्चों के अकॉर्डिंग, जो हमारी कक्षा है, कक्षा में यदि टीचर्स बच्चों के अकॉर्डिंग उन लोगों को जनतंत्रात्मक सबको बोलने का भी मौका देता है और को प्रश्न भी पूछने का मौका देता है, ऐसे व्यवहार को बहुत अधिक पसंद किया जाता है। चौथा यह है कि शिक्षक का व्यवहार मापनी हो मापनी होता है। जैसे कि टीचर्स जो व्यवहार करता है कक्षा में, उसका कक्षा में निरीक्षण, अंकन और मापन वस्तुनिष्ठ रूप से किया जा सकता है। अर्थात हमारा जो टीचर्स है वो जो भी एक्टिविटीज़ कर रहा है उसको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, उसको हम नंबर प्रदान कर सकते हैं और उसका इवैल्यूएशन हम ऑब्जेक्टिव रूप से कर सकते हैं। तो इस तरीके से शिक्षक का व्यवहार मापनीय होता है। और इसके बाद जो हमारा व्यवहार शिक्षक का होगा उसमें हम पृष्ठ पोषण के द्वारा सुधार भी संभव होता है। जैसे शिक्षक का व्यवहार जो है उसको हमने बीस मिनट में मापा, उसके बाद उसमें क्या-क्या गलतियाँ थी, क्या-क्या कमियाँ थी और उसे किस प्रकार प्रभावशाली बनाया जा सकता है, इस, इस प्रकार से बता करके उसके व्यवहार में सुधार संभव है, होता है। अगला है कि शाब्दिक व्यवहार का अधिक प्रयोग। इसमें इस, इस इंटरेक्शन एनालिसिस में सबसे बड़ी बात क्या होती है कि शाब्दिक व्यवहार का ही सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है और उसी का विश्लेषण किया जाता है, और शाब्दिक व्यवहार का विश्लेषण नहीं किया जाता है। क्या अशाब्दिक विश्लेषण व्यवहार का विश्लेषण नहीं किया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं कि फ्लैंडर इंटरेक्शन एनालिसिस की क्या-क्या विशेषताएं थी। तो क्या-क्या विशेषताएं हैं तो ये देख, देख लेते हैं। तो सबसे पहली जो विशेषता है इसकी यह है कि यह व्यवस्थित व वस्तुनिष्ठ निरीक्षण इसमें संभव होता है। जैसे कि हमने बताया कि कोई कक्षा है, कक्षा में टीचर्स जो है और ढेर सारे जो स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट हैं वो वो व्यवहार कैसे कर रहा है कक्षा में, जनतंत्रात्मक है या डेमोक्रेटिव है या फिर उसकी कक्षा जो है अथॉरिटिव है, किस प्रकार की कक्षा है और उसका वस्तुनिष्ठ मतलब कि उसमें कोई पूर्वाग्रह न करके, पूर्वाग्रह के बिना भी उस कक्षा का निरीक्षण संभव होता है। ये सबसे बड़ी इसकी विशेषता है। दूसरा है कि इसमें पृष्ठ पोषण भी दिया जा सकता है, अर्थात फीडबैक भी दिया जा सकता है कि एक टीचर्स को कि आपने उसका क्लास का इंट्रैक्शन करके, उसके क्लास का एनालिसिस करके ये बताया जा सकता है कि आपके ये ये गुण थे, ये ये हानियाँ थे, आप इसको और प्रभावी ढंग से कैसे बना सकते हैं, इसका पृष्ठ पोषण भी दिया जा सकता है। और सबसे बड़ी बात कि ये ऑब्जेक्टिव जब है, जैसे कि इसमें कोई पूर्वाग्रह वगैरह नहीं है, तो ये विश्वसनीय भी होता है, मतलब इस पर विश्वास किया जा सकता है। और फिर उसके बाद शिक्षक और शिक्षार्थी दोनों में, इसमें जो गलत हो गया, दोनों में सुधार संभव होता है। मतलब शिक्षक और शिक्षण शिक्षक के व्यवहार में और उसके द्वारा जो शिक्षण दिया जा रहा है उसमें सुधार संभव होता है। चौथा है कि शिक्षक स्वयं का मूल्यांकन कर सुधार संभव होता है। इसमें शिक्षक जो है उसमें अपने व्यवहार का वो स्वयं मूल्यांकन कर सकता है, मतलब कि वो सही अपना गुण और दोष जान लिया तो वो उसमें अपने व्यवहार में सुधार ला सकता है। ये इसकी विशेषताएँ थी। अब आगे बढ़ते हैं, सीमाएँ। सीमाएँ के इसकी सबसे बड़ी सीमा ये है कि ये केवल शाब्दिक व्यवहारों का अध्ययन करता है, मतलब कि जो हमारी कक्षा में शाब्दिक व्यवहार है उसका ही अध्ययन करता है। इमोशन वगैरह का कोई ध्यान नहीं, उसमें किसी बच्चे का के पर्सनल चीज़ें नहीं, सिर्फ शाब्दिक व्यवहार जो हो रहे हैं उन्हीं का व्यवहार का अध्ययन इसमें किया जाता है। और दूसरा बात कि इसमें कंटेंट या प्रकरण पे कोई ध्यान नहीं दिया जाता। इसमें ये नहीं दे, देखा जाता है कि क्या-क्या मतलब पढ़ाया जा रहा है, इन सब की कोई बात नहीं की जाती है। सिर्फ इसमें प्रकरण पर कोई ध्यान ही नहीं दिया जाता है इसमें। और इसके बाद जो है, इसके बाद है कि सिर्फ दस श्रेणी में ही व्यवहार विभाजित है, मतलब कि जो व्यवहार है शाब्दिक रूप से दस श्रेणियों को विभाजित करके बस उन्हीं का एनालिसिस किया जाता है। फिर इसके बाद शिक्षक कथन पर ही अधिक जोर होता है। जैसे हम लोगों ने देखा कि सात कथन जो थे वो शिक्षक के थे और दो स्टूडेंट के से थे, तो इसमें सबसे ज़्यादा पलड़ा जो भारी था वो शिक्षक का था, छात्र को तो ज़्यादा वो ही नहीं दिया गया, एम्फेसिस ही नहीं दिया गया, तो इसमें नॉन बैलेंस है, मतलब अनबैलेंस है, तो इसलिए यहाँ पे ये इसकी कमी थी। और इसके बाद है प्रशिक्षित शिक्षकों की आवश्यकता होती है। इसमें जब हमारे फ्लैंडर इंटरेक्शन एनालिसिस किया जाता है शिक्षक का, तो उसमें आपको हर तीन मिनट पे कितने, हर तीन सेकेंड पे आपको एक वो देना होता है कि उसको नंबर अलॉट करना होता है और बीस मिनट तक पूरी जो कक्षा का एनालिसिस किया जाता है वो पूरा बीस मिनट तक, कितने मिनट तक, बीस मिनट तक एनालिसिस किया जाता है। और हर तीन सेकेंड पर शिक्षक जो एनालिसिस कर रहा होता है उसको एक एक आप रिस्पांस देना होता है, जैसे कि कोई नंबर प्रदान करना होता है कि इसमें ये क्रिया हो रही है। फिर उसके बाद है कि इसमें प्रशिक्षित शिक्षकों की आवश्यकता होती है। जब हर तीन सेकंड पे, मतलब इतना जल्दी जल्दी उसको रिस्पॉन्स करना है कि हर तीन सेकंड पे एक तो उसको अंक प्रदान करना है और ये बीस मिनट तक करना है, तो उसमें एक बहुत ज़्यादा ट्रेंड व्यक्ति की आवश्यकता होती है और ये जल, जल्दी उपलब्ध नहीं होते, तो इसलिए ये सबसे बड़ी कमी है। और अत्यधिक धन व श्रम की खपत होती है, मतलब हर एक एक टीचर का करने बैठे बीस बीस मिनट, तो इस तरीके से बहुत कम ही किया जा सकता है। तो ये इसकी सबसे बड़ी सीमाएँ थी।
फ्लैंडर इंटरेक्शन मॉडल में इस प्रकार की मैट्रिक्स होती है टेन बाई टेन की। हम लोग जानते हैं कि इसमें कुल मिला के बीस मिनट तक एनालिसिस किया जाता है और हर तीन सेकेंड पे एक रिस्पॉन्स, हर तीन सेकेंड पे एक रिस्पॉन्स दिया जाता है। तो इसमें से मान लीजिए हमारे पास दस कैटेगरी हैं, इन दसों कैटेगरी में इसमें जैसे कि मान लीजिए कि हमारी कक्षा में प्रश्न बार बार पूछे गए, अधिक जो शिक्षक तो बहुत बार प्रश्न ही पूछा, तो सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंसी या फिर जो हमारा फ्रिक्वेंसी जो आएगी या आवृत्ति आएगी वो प्रश्न पूछने पे आएगी। तो सबसे ज़्यादा जो नंबर लगेंगे, जो टैली लगेगी वो प्रश्न पूछने पे लगेगी। तो इस तरीके से इस प्रकार से मैट्रिक्स भर लेते हैं कि जो सबसे ज़्यादा टैली लगाई जाती और आएगी उसको लगा करके उसका फिर उसके बाद पूरी आवृत्ति को भर करके उसका प्रतिशत ज्ञात कर लिया जाता है।
तो तो चलिए फिर से दोहरा लेते हैं इसको कि सबसे फ्लैंडर इंटरेक्शन एनालिसिस इस प्रकार से होगा। उसमें कुल मिला के जो है शाब्दिक व्यवहार और अशाब्दिक व्यवहार और उन सब का विश्लेषण, ये दो प्रकार के होते हैं। लेकिन इसमें हम लोग शाब्दिक व्यवहार पे ही फोकस करते हैं और इसको तीन भागों में बांटा जाता है। पहला शिक्षक कथन, छात्र कथन, मौन या विभ्रांति। शिक्षक कथन कितने थे? इसके सात प्रकार थे। छात्र कथन कितने थे? दो प्रकार और मौन विभ्रांति एक। कुल मिला के कितने हो गए थे? दस। अब शिक्षक कथन को पुनः दो भागों में बांटा जाता है, अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष रूप में। और प्रत्यक्ष में कौन कौन से थे? विचार स्वीकृति, प्रशंसा, छात्रों के विचारों का प्रयोग और प्रश्न पूछना, ये चार हो गए। अप्रत्यक्ष व्यवहार और प्रत्यक्ष व्यवहार कितने थे? तीन थे। कौन कौन से थे? भाषण देना, निर्देश देना, आलोचना करना, ये तीन थे। इसके अलावा जो छात्र कथन था उसमें छात्र कथन अनु अनुक्रिया और दूसरा छात्र कथन स्वोपक्रम, ठीक। और तीसरा टाइप क्या था? तीसरा टाइप मौन या विभ्रांति था। तो इस तरीके से ये था। तो अब बढ़ते हैं प्रश्न की ओर कि क्या क्या प्रश्न आए हुए, किस टाइप से प्रश्न आते हैं। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन है, फ्लैंडर अन्तःक्रिया विश्लेषण मॉडल पर जोर दिया जाता है। तो शाब्दिक व्यवहार पर, अशाब्दिक व्यवहार पर, विषय वस्तु पर, बच्चों पर। तो हम लोग जानते हैं कि इसमें सबसे ज़्यादा जो एम्फेसिस या जोर दिया जाता है वो किस पे दिया जाता है? शाब्दिक व्यवहार पर। अब दूसरा प्रश्न है, फ्लैंडर अन्तःक्रिया विश्लेषण मॉडल में माप समय में मापन किया जाता है। तो कितने समय में मापन किया जाता है? क दो सेकेंड में, ख तीन सेकेंड में, ग चार सेकेंड में, घ आठ सेकेंड में। तो हम लोग जानते हैं कितने सेकेंड पे किया जाता है, तीन सेकेंड पर अनुक्रिया दे दी जाती है, तो इसलिए इसका आंसर ख सही हो जाएगा। अगला है कि प्रश्न पूछना श्रेणी में आता है। तो प्रश्न पूछना श्रेणी में आता है, किस श्रेणी में आता है? ये अप्रत्यक्ष व्यवहार श्रेणी में आता था। किस नंबर पे? चौथे नंबर पे। तो देख लेते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो है वो अप्रत्यक्ष व्यवहार में चौथे नंबर पर ये प्रश्न पूछना आता है। अप्रत्यक्ष व्यवहार के चौथे नंबर पे प्रश्न पूछना आता था, तो इसलिए ये शिक्षक के कथन के अप्रत्यक्ष व्यवहार के चौथे नंबर पर ये है। एक प्रश्न ये यूजीसी 2019 नेट का पेपर से ये प्रश्न आया हुआ है 2019 में कि ये प्रश्न है, फ्लैंडर अन्तःक्रिया विश्लेषण की श्रेणियों में में निम्नलिखित में से कौन अप्रत्यक्ष शिक्षक वार्ता से संबंधित है? पहला, व्याख्यान देना, निर्देश देना, भावनाओं की स्वीकृति, शिक्षक द्वारा आलोचना करना या प्रभुत्व को स्था औचित्य स्थापन, ई प्रशंसा करना, एफ फिर या प्रशंसा करना या प्रोत्साहित करना, एफ शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों के विचारों का अपनी वार्ता में अनुप्रयोग करना। तो इस प्रकार से हम लोग जानते हैं कि ये निर्देश देना ये सब उसका अप्रत्यक्ष वार्ता में हम लोग जानते हैं कि क्या क्या है, कि विचार स्वीकृत करना, विचार को स्वीकृति देना या प्रशंसा करना, छात्रों के विचारों का प्रयोग करना, प्रश्न पूछना, ये चार चीज़ें हैं।
तो इसमें से जो अप्रत्यक्ष व्यवहार है वो है सबसे पहला कि इसमें विचार स्वीकृति, इसमें से जो प्रशंसा करना ये हो गया तो ई किसमें है, और उसके बाद बच्चों का बातों का उपयोग करना तो ई और एफ दोनों हो गए। ई एफ किसमें है ये देखते हैं, तो ई एफ इन दोनों में सेकंड और थर्ड में है। उसके अलावा और सी भावनाओं की स्वीकृति, ये तीनों हैं। सी भावनाओं की स्वीकृति, प्रशंसा करना, ई ई और एफ शिक्षक द्वारा विद्यार्थियों के शिक्षकों का अपनी वार्ता में प्रयोग, मतलब सी ई और एफ ये दूसरा इसका सही हो जाएगा। सी ई और एफ ये आपका दूसरा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इसके अलावा व्याख्यान देना, निर्देश देना और आलोचना या प्रभुत्व स्थापित करना, ये आपका प्रत्यक्ष व्यवहार के अंतर्गत आते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, और फिर इस ईश्वर से प्रार्थना है कि इन इस पेंडेमिक से सभी को मुक्ति मिले जल्द ही। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।